हेलो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर टू। क्या कह रहा है, what is the slope of normal. तो जो टेंजेंट होता है उसका रिवर्स कर देना है, माइनस लगा के, वही स्लोप ऑफ नॉर्मल होता है। सबसे पहले टेंजेंट निकालेंगे स्लोप। फर्स्ट पार्ट देखो, y equals to x cube minus five x square minus x, ठीक है। सबसे पहले डिफरेंशिएट करें, differentiate with respect to x, three x square minus five two ज़ा टेन एक्स माइनस एक्स की जगह वन और इसकी जगह जीरो, ठीक है। तो ये आपका पास क्या आ गया है, स्लोप ऑफ टेंजेंट आ गया है, है ना। Slope of tangent at point one comma minus four क्या होने वाला है आपके पास, देखना, d y upon d x at one comma minus four equals to three, x की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वन का स्क्वायर माइनस टेन, फिर एक्स की वैल्यू वन, फिर माइनस वन, यानी three minus ten minus one कितना हो गया ये, टेन और वन कितना हो गया आपके पास, या ऐसे देख लो टेन, थ्री में से वन गया तो कितना बचा आपके पास टू, और ये गया तो माइनस, बताओ क्या समझ में नहीं आया, क्लियर है यहाँ पे। अब हमें निकालना क्या था, हमें निकालना था slope of normal, slope of normal इसी पॉइंट पर at point one comma minus four. तो क्या करना है आपको, इसको रिवर्स करना है, माइनस वन अपॉन इस वैल्यू को नीचे माइनस वन अपॉन एट आ गया। क्लियर है यहाँ पर, पॉजिटिव में कर देना, मतलब नीचे करके नेगेटिव है तो यहाँ पे नेगेटिव नेगेटिव कट जाएंगे। सेकंड पार्ट देखें, आ जाओ, y equals to two x square plus three e x, differentiate करें with respect to x, dy upon dx, two as it is x square का हो जाएगा two x, three as it is e x का ई एक्स, टू टू ज़ा फोर एक्स प्लस थ्री ई की पावर एक्स। ये आपके पास क्या आ गया है, स्लोप ऑफ टेंजेंट आ गया है। अब मैं क्या निकालने को कह रहा हूं आपसे, यही slope of tangent at x equals to zero कितना होगा देखना, dy upon d x at x equals to zero की जो वैल्यू होगी फोर एक्स की वैल्यू जीरो प्लस थ्री ई की पावर जीरो। देखो ये जीरो हो गया और ई की पावर जीरो कितना होता है वन, तो केवल थ्री हो गया। अब हम अपन से अब क्या पूछ रहे हैं, स्लोप ऑफ नॉर्मल इसी पॉइंट पर, है ना, जो जीरो कितना हो जाएगा, माइनस वन बाय थ्री हो जाएगा। क्लियर है क्या, कंप्लीट क्वेश्चन नंबर सेकंड।